नमस्कार दोस्तों, RO TechnicalXperts में मैं अरुण भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं। तो देखिए दोस्तों, ये एक RO सर्विस हो रहा है। बेसिकली ये RO की जो सर्विस हमारे यहाँ से की गई थी लगभग दो ढाई साल पहले की गई थी और रेगुलर पानी यूज हो रहा है। कितना हमारी तरफ से इधर जो फॉलो किया जा रहा था हमारे क्लाइंट को, क्योंकि रूटीन सर्विस के लिए हमारी तरफ से फ़ोन किया जाता है। हमारी जो टीम है, हमारे जो स्टाफ है, रेगुलर सर्विस के लिए कॉल करते हैं कस्टमर्स वगैरह को। तो दो ढाई साल बाद अब इन्होंने बुलाया है। तो हमारे जो बंदे हैं ये इसके फिल्टर्स वगैरह किस टाइप से चेंज होंगे देखते हैं, दिखाते हैं आपको किस टाइप से। इसमें alkaline फिल्टर भी आप देख रहे हैं, बायो प्लस का लगा हुआ है इसमें। और इसका टैंक की भी, क्योंकि दो ढाई साल से टैंक नहीं खुला तो देखेंगे क्या कंडीशन है इस टैंक की। तो ध्यान से देखेगा वीडियो को किस टाइप से इसके फिल्टर्स वगैरह चेंज किए जाते हैं। पूरी अपनी तरफ से हम जानकारी देने की कोशिश करेंगे आपको। और सबसे बड़ी बात तो रिक्वेस्ट आपसे यही करना चाहूँगा कि अगर आप भी कोई ऐसा RO यूज़ कर रहे हैं और दो दो ढाई ढाई साल तक फ़िल्टर नहीं चेंज कराते तो ज़रूर चेंज करवा लेनी चाहिए कम से कम एक साल में। तो ये तो ये देखिए, इसमें ये आठ इंच का बायो प्लस का alkaline फिल्टर लगा हुआ था, तो इसे हटा के अब हम इसमें थोड़ा और बड़ा फिल्टर लगाएंगे, alkaline फिल्टर, क्योंकि उसकी थोड़ी लाइफ ज़्यादा रहती है कंपेयर टू आठ इंच alkaline. तो इसके लिए सबसे पहले तो इसके फिल्टर्स वगैरह चेंज किए जाएंगे इसके। ये कार्बन फिल्टर निकल गया और इसके बाद ये सेडिमेंट फिल्टर भी है, तो ये दोनों फिल्टर हटाए जाएंगे। इजी है इसके फिल्टर्स चेंज करना, हमने ऑलरेडी इस पे भी वीडियो कई बना रखी है, लेकिन फिर भी आप इस वीडियो में अगर आपने हमारी वो वीडियो नहीं देखी है तो आप इस वीडियो से आपको आइडिया हो जाएगा किस टाइप से इसके फिल्टर्स वगैरह स्टेप बाय स्टेप चेंज किए जाते हैं। ये देखिए, हमें करना सिर्फ सिंपल यही है, जो फिल्टर हमें चेंज करना है पहले उस फिल्टर को निकाल लेना, उसकी नोजल्स वगैरह, पाइप कैसे इंसर्ट किया जाता है, नोजल कैसे निकाली जाती हैं, वो सारी वीडियो हमने अपलोड की हुई है। अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो ये देखिए, इसका सेडिमेंट फिल्टर और कार्बन फिल्टर दोनों इसके चेंज हो चुके हैं और इसमें ये नोजल्स वगैरह अब लगाई जा रही हैं। नोजल्स लगाते समय हमें स्पेशल एक चीज़ ध्यान रखनी होती है कि अच्छे से नोजल को पुश जरूर कर लेना है, अगर नहीं करेंगे तो फिर लीकेज वगैरह के चांसेस रहते हैं। तो इस टाइप से अब इसका हम ये मेम्ब्रेन फिट किया जा रहा है। मेम्ब्रेन तो ऑलरेडी फिट है, लेकिन फिर भी इसकी थोड़ी सेटिंग की जा रही है, क्योंकि जब RO खुलता है एक बार तो थोड़ा दोबारा इसकी सेटिंग बिठाने पड़ती है। तो ये देखिए, ये दस इंच की alkaline कैंडल हम इसमें लगाएंगे कई बार ये डाउट होता है कि पहले छोटा कैंडल लगा हुआ है तो बड़ा लगाना चाहिए, नहीं लगाना चाहिए, या बड़ा लगा हुआ है तो छोटा लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। तो ऐसा कुछ नहीं है, आप फेरबदल कर सकते हैं, छोटे की जगह बड़ा और बड़े की जगह छोटा, बस डिफरेंस यही आ जाता है कि लाइफ का फ़र्क पड़ेगा और कुछ नहीं है। अगर आप लाइफ ज़्यादा चाहते हैं तो बड़ा alkaline फिल्टर, जो कि आप ये देख रहे हैं, बड़ा alkaline लगाइए, और अगर आप चाहते हैं कि ठीक है अभी फ़िलहाल छोटे से भी आपका काम चल सकता है, बस पानी alkaline ज़रूर होना चाहिए। तो alkaline लगाने से पहले इसका पानी जो है थोड़ा चला लेना चाहिए, इससे फ्लश कर लेना चाहिए, क्योंकि कई बार इसमें से कलर्स वगैरह निकलता ही है, जो भी इसकी एक बार सफाई हो जानी चाहिए, देन उसके बाद फिर हमें पाइपिंग वगैरह इसके साथ जोड़नी चाहिए। बाकी इस वीडियो के माध्यम से आपको हम ये भी कहना चाहेंगे कि अगर आप दिल्ली एनसीआर से हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारी पूरी टीम है। ये देखिए जी, अब इसका टैंक खुल जाएगा और टैंक की हालत आप देखिए, जब दो ढाई साल से अगर टैंक नहीं खुलेगा तो क्या बंदा पानी पी रहा है साफ, किस पर्पज से हमने लगाया था और पानी क्या पी रहा है, ऐसे तो और बंदा बीमार होगा। तो इसलिए भैया कम से कम पाँच छः महीने में एक बार, चलो और नहीं तो पाँच छः महीने में तो एक बार टैंक जरूर साफ हो जाना चाहिए, करवा ही लेना चाहिए। तो टैंक वगैरह साफ करके अब ये RO देख सकते हैं आप, ये पूरा अच्छे से हैंग हो चुका है। ये alkaline फिल्टर हो गया, ये पूरा फिट हो गया और अब ये अभी ऑन है। इसका ड्रेन पानी पहले निकाला जा रहा है, देन उसके बाद फिर इसका कनेक्ट किया जाएगा, एफ आर के साथ इसको कनेक्ट किया जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार है, बार बार कहता हूं, अगर आपको लगता है, ज़बरदस्ती नहीं, अगर आपको लगता है कि आपके काम का ये चैनल है, ये देखिए ये alkaline फिल्टर है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ऐसे ही मत छोड़ दीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.